जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हो, कुछ क्वेश्चंस जो इस तरह के आते हैं कि घास के मैदान में कुछ जानवर को बांध दिया गया है और उनको चराया जाता है। एंड सेकंड थिंग, जो कुछ और क्वेश्चंस आप देख पा रहे हो, ये काफ़ी टफ क्वेश्चंस माने जाते हैं वृत्त के क्षेत्रफल से संबंधित, ठीक है। तो इस क्षेत्रफल को लेकर के बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज्ड रहते हैं, इवन मैं भी हुआ करता था उस टाइम पे। एंड अगर आप लोगों में से कुछ ऐसे बच्चे हैं जो ये वीडियो देख रहे हैं जिनको ये कंफ्यूजन बनी रहती है, तो आप बिल्कुल सही जगह देख रहे हो। हम अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, मैं स्वागत करता हूं सत्यम दुबे आप सबका टेट मैथ विद कॉन्सेप्ट में। अगर आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए and press the bell icon, जिससे आपको टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन मिलता रहे। हम पढ़ते हैं अपने वृत्त के संबंधित क्षेत्रफल के प्रश्नों के पढ़ने के पहले प्रश्नों के पढ़ने के पहले मैं इस वृत्त का पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर कर देना चाहता हूं, जिससे आपको कभी भी कंफ्यूजन हो ना, ठीक है। इस चीज को ध्यान में रखते हुए मैं इस चीज को स्टार्ट करता हूं। तो देखो, वृत्त क्या होता है। वृत्त इन the sense, देखो अगर आप पढ़े होगे तो आपको आयत का क्षेत्रफल बहुत आसानी से निकलता है, कुछ इस तरह से होता है ना आयत। और आप आयत का क्षेत्रफल कैसे निकालते हो, लेंथ ब्रेथ मल्टीप्लाई कराते हो, आपका आयत का क्षेत्रफल निकल जाता है। सो, अगर हम सर्किल की बात करें तो सर्किल भी आयत बन सकता है, बट ध्यान देना, आप सोचोगे सर आप क्या कह रहे हो कि सर्किल आयत बन सकता है, देखो कैसे बन सकता है। Then यहां पे हम अगर इसका सेंटर ले लेते हैं और ये कुछ पॉइंट्स ले लेते हैं, तो ये सारी चीजें रेडियस होंगी, ठीक है। अब इसी तरह से इसमें कई सारी रेडियस होंगी, बहुत सारी होंगी रेडियस, ठीक है। अब इन्हीं रेडियसों को अगर इनके पार्ट्स को निकाल करके बाहर किया जाए, जैसे मान लो ये सी वाला पार्ट है, ठीक है, और जितने पार्ट आपको बाउंड्री लाइन पे मिल रहे हैं, यानी कि इसकी परिधि पे मिल रहे हैं, जैसे ए बी और यहाँ पे डी ले लेते हैं, ई एफ जी, तो अगर आप निकालोगे तो आपको देखो क्या मिल सकता है, ए सी बी एक मिल सकता है आपको इस तरह से, ए सी बी कुछ इस तरह से मिल सकता है, यहाँ पे सी, यहाँ पे ए, यहाँ पे बी, और फिर इसी से सटे हुए दूसरा जो पार्ट आपको मिल सकता है वो मिल सकता है, फिर आप अगर थोड़ा सा नीचे कर दो तो आपको इस तरह से मिल सकता है यहाँ पे डी वाला, फिर अगर इसको आप थोड़ा सा ऊपर कर दो तो यहाँ पे मिल सकता है एफ वाला। बहुत आसानी से बहुत सारे पार्ट मिल सकते हैं। और फिर इसको थोड़ा सा नीचे करोगे तो यहाँ पे जी मिलेगा, यहाँ पे ऊपर करोगे तो एच ले सकते हो आप आसान से। अब आप देखो ये खुद एक डॉट से जब मिलाओगे इस तरह से तो ये एक आयत बनता जाएगा और यहाँ पे फाइनली एक आयत बनता जाएगा, ठीक है। तो इसी सब चीजों को निकालने के बाद, इन्हीं सब चीजों को निकालने के बाद थर्ड सेमेस्टर में आपको त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल पढ़ाया गया होगा, अगर आपको याद होगा तो, ठीक है। और उन्हीं त्रिज्यखंड के क्षेत्रफल से रिलेटेड ये सारा क्वेश्चंस लगने वाला है।
अब उन्हीं से रिलेटेड इसका जो क्षेत्रफल आता है, ध्यान से समझना, इसका जो क्षेत्रफल आता है वो आता है pi r square, where pi is equals to twenty two upon seven. जहां पे आपको बाईस बटे सात की जरूरत पड़े वहां पे बाईस बटे सात रखना, और जहां पे तीन दशमलव एक चार की जरूरत पड़े वहां पे हम तीन दशमलव एक चार रखेंगे, ठीक है। एंड यहाँ पे आर क्या होता है, तो आर जो होता है दोस्तों वो होता है त्रिज्या। क्या होती है? त्रिज्या। किसी भी वृत्त की त्रिज्या होती है, याद रखना। मैंने पिछले ही वीडियो में बताया था कि टू are हमारा क्या होता है, व्यास होता है। मैं फिर क्यों बता रहा हूं, because of that कि क्वेश्चंस कुछ टू are पे दिए रहेंगे और आपसे वृत्त का क्षेत्रफल पूछ सकता है। उसके बाद मैं आपको बता दूं कि टू पाई are क्या होता है, तो टू पाई are हमारी वृत्त की क्या होती है, परिधि होती है। मैं फिगराइज करके ये वाला जो पार्ट है जहां पे A B C D E F G H लिखा है, यही हमारी परिधि होती है। व्यास क्या होता है कि अब अगर कोई दो बिंदु मान लो यहाँ पे हमने एच ले लिया, एच से ई तक मिलाने वाला जो रेखाखंड होता है, अगर वह रेखाखंड वृत्त के केंद्र से होकर गुजरे तो ऐसे रेखाखंड को हम क्या कहते हैं, व्यास कहते हैं। या कह सकते हो कि वृत्त की सबसे बड़ी जीवा व्यास कहलाती है। नोट डाउन that point कि वृत्त की सबसे बड़ी जीवा क्या कहलाती है, व्यास कहलाती है। इस चीज को आप याद रखिएगा क्योंकि ये पूछा गया क्वेश्चन है कि वृत्त की सबसे बड़ी जीवा क्या कहलाती है, व्यास कहलाती है। अब आती है बारी कि हम क्वेश्चंस को कैसे स्टार्ट करेंगे। तो कभी भी आप किसी भी क्वेश्चंस को लगाना, उसकी सिंपल सी एक ट्रिक मैं आपको बता देता हूं। हमेशा सबसे पहले उस सवाल में आपको आर फाइंड आउट करना है। अगर आप किसी भी सवाल में जो वृत्त का है अगर उसका आर आप निकाल लिए, मतलब क्या निकाल लिए, त्रिज्या निकाल लिए, तो आप उस वृत्त से संबंधित कोई भी सवाल पूछा जाएगा आप सब निकाल के निकाल दोगे। जैसे देखो क्यों, क्योंकि देखो पाई आर स्क्वायर में भी आर है, त्रिज्या में भी आर है, व्यास में भी आर है और परिधि में भी आर है। अब इसके अलावा पाई का मान तो आपको पता ही होता है, हमेशा पता होता है। दो का मान तो कुछ बदलेगा नहीं, यहाँ पे भी दो कुछ नहीं बदलेगा, और पाई का मान भी हमें पता होता है। तो मैंने सिंपल सी ट्रिक आपको बताई क्या कि आपको हमेशा क्या पता होना चाहिए, आर पता होना चाहिए। तो दोस्तों हम अपनी स्लाइड पे चलते हैं और अपने क्वेश्चन आंसर को पढ़ते हैं।
तो हम आ गए हैं अपनी स्क्रीन के ऊपर। लिखा गया है घास के मैदान में एक खूंटे से बंधी एक गाय। जैसा कि मैंने आपको शुरू शुरू में यह क्वेश्चन दिखाया था, तो खूंटे से जो बंधी एक गाय है वो चौदह मीटर दूरी तक चर सकती है, ठीक है। अब एक घास का मैदान मान लो, कोई घास का मैदान है, ठीक है, इस तरह से कोई घास का मैदान है और एक खूंटा है, इसमें जो गाय बंधी है ये कितनी दूरी चल सकती है, चौदह मीटर की दूरी को चर सकती है, ठीक है। ये रस्सी है और यहाँ पे एक गाय है ए पॉइंट पे।
वह कितने क्षेत्रफल घास चर सकती है। क्षेत्रफल का मतलब क्या होता है, इस खूंटे के चारों तरफ वो घास को चर सकती है। ध्यान से समझना, खूंटे के चारों तरफ, और यही जो चौदह मीटर है यही इस वृत्त का क्या हो जाएगा, रेडियस हो जाएगा। इसका मतलब फर्स्ट क्वेश्चन अगर हम लोग सॉल्व करें तो हमें रेडियस कितना मिलेगा, चौदह मीटर। दोस्तों मैंने आपको शुरू में ही बताया था कि अगर आप रेडियस फाइंड आउट कर लेते हो तो किसी भी वृत्त का क्षेत्रफल, परिधि, व्यास सब आप निकाल सकते हो, ठीक है। तो यहां से क्षेत्रफल बराबर फार्मूला क्या होता है, pi r square. Then pi को ऐसे ही रहने दो, आर का मतलब हो जाएगा चौदह का स्क्वायर, ठीक है। अब इसको हम लिख सकते हैं पाई की वैल्यू कितनी होगी, बाईस बटे सात मल्टीप्लाई बाई चौदह एंड मल्टीप्लाई बाई चौदह, तो सात दूना कितना हो जाएगा चौदह, ठीक है। अब यहाँ पे मल्टीप्लाई कराते हैं तो बाईस दूना कितना हो जाएगा चौवालीस एंड गुणे चौदह, और चौदह चौक को कितना होगा छप्पन, छः हो गया, पाँच बचा, फिर चौदह चौक को छप्पन और पाँच कितना हो जाएगा इकसठ, यानी छह सौ सोलह वर्ग मीटर की घास को वो गाय क्या कर सकती है, चर सकती है। इस तरह से हम अपना सेकंड क्वेश्चन देखते हैं। तो लिखा गया है एक वृत्ताकार फर्श का क्षेत्रफल छाछठ वर्ग मीटर है। क्षेत्रफल बराबर जो दिया गया है वो कितना दिया गया है, छाछठ वर्ग मीटर। आप तुरंत नोट डाउन कर लो, ठीक है, छाछठ वर्ग मीटर। पूछा गया है व्यास बता दीजिए, तो व्यास बराबर फार्मूला क्या होता है दोस्तों, बहुत सिंपल तरीके से आप देखो टू are होता है। अब क्षेत्रफल बराबर क्या फार्मूला होता है, तो होता है pi r square is equals to छाछठ, ठीक है। मैंने आपको शुरू शुरू में ही बताया था कि जब तक आप आर की वैल्यू नहीं फाइंड आउट करोगे आप कुछ नहीं बता सकते हो सर्किल के अंदर, ठीक है। तो अब पाई का मान यहां रखोगे तो कितना आएगा, बाईस बटा सात गुणे आर स्क्वायर बराबर कितने के, छाछठ के। यहां से सॉल्व करते हैं तो देखो आर स्क्वायर यहीं रहने देते हैं, बराबर सात यहां भाग कर रहा है, इधर क्या करेगा गुणा, तो इसको लिख लेते हैं हम छाछठ गुणे सात। अब बाईस वहां गुणा कर रहा है तो क्या करेगा, भाग करेगा, या सीधी भाषा में समझो बाईस बटा सात को अगर हम इधर भेजेंगे तो ये पलट जाएगा, यानी सात बटा बाईस हो जाएगा, ठीक है। अब बाईस को काटोगे तो ग्यारह दूना कितना हो जाएगा बाईस, और ग्यारह छक्का कितना हो जाएगा छाछठ, ठीक है। ऊपर हो गया दो से काटोगे तो दो तिया कितना हो जाएगा छः, और फिर सात तिया कितना हो जाएगा इक्कीस। तो ये हमारे आर स्क्वायर की वैल्यू आ गई दोस्तों। अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये किसकी वैल्यू आ गई, आर स्क्वायर की, और हमें वैल्यू किसकी फाइंड आउट करनी है, आर की। तो आर की वैल्यू कितनी होगी, अंडर रूट ट्वेंटी वन। इस तरह से जो व्यास होगा दोस्तों वो हो जाएगा two multiply by under root twenty one metre का हमारा उस क्षेत्रफल का, सॉरी उस फर्श का क्या हो जाएगा, व्यास हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो हमारा तीसरा क्वेश्चन दिया गया है चौदह दशमलव सात सेंटीमीटर वाले वृत्त का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। अगर किसी की त्रिज्या कितनी है चौदह दशमलव सात सेंटीमीटर, रेडियस है चौदह दशमलव सात सेंटीमीटर, तो इसका हमें क्षेत्रफल बताना है। तो बहुत आसानी से हम इस क्वेश्चन को लगा सकते हैं। क्षेत्रफल बराबर फार्मूला क्या होता है वो लिख लो, तो पाई आर स्क्वायर होता है, ठीक है।
अब इसमें क्या करना है आपको, पाई का मान कितना होता है बाईस बटा सात, और आर की जगह कितना रखेंगे चौदह दशमलव सात, तो यहाँ लिखो चौदह दशमलव सात गुणे चौदह दशमलव सात। अब ये जो मल्टीप्लिकेशन है ये आपको करना पड़ेगा, क्योंकि अब हर चीज़ करके आंसर बताते चलना ये सब इसमें अच्छा नहीं लगता है। सात से इसको काटोगे तो सात दूना चौदह एंड फिर टू पॉइंट वन आ जाएगा, इसलिए इसको परेशान मत होना, ये आसानी से कट गया। अब यहाँ पे सिर्फ मल्टीप्लिकेशन कराना है यानी कि गुणा कराना है, वो आप लोग करवा लीजिएगा, ठीक है। चौथा चौथा क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। तो चौथा क्वेश्चन क्या दिया गया है, एक वृत्ताकार मैदान की त्रिज्या कितनी है, उनचास मीटर की है। तो आप मैदान बना लो और यहाँ यहाँ पे एक सेंटर हो गया और यहाँ से यहाँ तक की जो रेडियस है वो कितनी है, उनचास मीटर की है। आपसे क्या पूछा गया है, मैदान के बाहर चारों ओर सात मीटर चौड़ा रास्ता है। तो इस तरह से एक रास्ता है मैदान के, और ये कितना चौड़ा है, तो इसकी चौड़ाई है सात मीटर की, ठीक है। इसका मतलब अगर इस सेंटर पॉइंट से हम वृत्त तक की त्रिज्या देखेंगे तो उनचास है, लेकिन इस सेंटर पॉइंट से अगर हम रास्ते तक की यानी बी पॉइंट तक की त्रिज्या देखेंगे तो उनचास और सात कितना हो जाएगा, छप्पन मीटर हो जाएगा, ठीक है। याद रखना इस चीज को, यानी स्मॉल are बराबर आपका उनचास हो गया, यानी वृत्त तक का हो गया उनचास, एंड कैपिटल आर बराबर कितना हो गया छप्पन मीटर। इसी चीज को याद रखना। चौड़ी सड़क बनी है, सड़क का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। थोड़ा सा दिमाग लगाओ कि अगर हम बड़े वृत्त वाले, देखो सड़क कौन सा पार्ट है, सड़क वाला पार्ट ये है, यही सड़क है हमारा। अगर हम इस बड़े वृत्त वाले यानी इस पूरे वाले वृत्त से अगर हम इस छोटे वाले वृत्त को निकाल के बाहर कर दें, जैसे मान लो ये वाला हमारा एक बड़ा वाला सर्किल है और ये वाला छोटा सर्किल है, तो यही हमारा रास्ता है, ये वाला पार्ट हमारा रास्ता है, ठीक है। अब इस रास्ते का क्षेत्रफल कैसे पता चलेगा, अगर हम इस बड़े वाले वृत्त में जहां जिस पे बी स्थित है उसमें से ए वाले पूरे सर्किल को यानी इस वाले पूरे पार्ट को बाहर फेंक दें, ठीक है, तो हमें सिर्फ यहां पे सड़क मिलेगा। इसका मतलब क्या हुआ कि बी वाले सर्किल में से किसको घटाना है, ए वाले सर्किल को। तो हम लिख सकते हैं रास्ते का क्षेत्रफल बराबर, ध्यान से समझो, रास्ते का क्षेत्रफल बराबर वृत्त बी का क्षेत्रफल, वृत्त बी का बी का क्षेत्रफल माइनस वृत्त ए का क्षेत्रफल, वृत्त ए का क्षेत्रफल। समझ में आई बात? तो वृत्त बी का क्षेत्रफल कितना है दोस्तों, तो पाई और कैपिटल आर स्क्वायर। क्यों मैं कैपिटल आर लिखा, क्योंकि मैंने आपको बताया था कि बड़े वाले वृत्त के लिए हम क्या यूज करेंगे, कैपिटल आर, और छोटे वाले वृत्त के लिए हम क्या यूज करेंगे, small r, minus pi small r square, ठीक है। अब कैपिटल आर की वैल्यू कितनी है, तो देखो यहां पे छप्पन का होल स्क्वायर हो जाएगा माइनस पाई उनचास का होल स्क्वायर हो जाएगा। दोनों में पाई कॉमन है, बाहर निकाल लो, क्या बचेगा, छप्पन का होल स्क्वायर माइनस उनचास का होल स्क्वायर। अब देखो यहाँ पे ये मिल गया a square minus b square. तो फार्मूला क्या होता है, तो हम देखते हैं फार्मूला क्या होता है। तो ये फार्मूला होता है, पाई तो है ही रहेगा ही, फार्मूला होता है a square minus b square का जो फार्मूला होता है वो होता है एक कोष्टक में ए प्लस बी एंड दूसरे कोष्टक में ए माइनस बी। तो इसी फार्मूले में हम रख देते हैं। तो ए प्लस बी जब हम लिखेंगे तो छप्पन प्लस उनचास लिखेंगे एंड जब हम ए माइनस बी लिखेंगे तो हम छप्पन माइनस उनचास लिखेंगे, ठीक है। अब देखो जरा, तो यहां से जब आप सॉल्व करोगे तो पाई एंड छः पाँच नौ छः कितना हो जाएगा पंद्रह, तो यहाँ पे हो गया पाँच, बचा एक, पाँच चार नौ और एक कितना हो जाएगा दस, एंड मल्टीप्लाई बाई छप्पन में से उनचास घटाओगे तो आपको मिलेगा सात, गुणा करा दो तो सात पचे पैंतीस, कितना बचा तीन, जीरो, तो फिर यहाँ पे तीन हो जाएगा एंड सात सात सौ पैंतीस गुणे, अब पाई का मान रख दो बाईस बटा सात, सात से काट दो तो अपना सात एक कम सात हो जाएगा, फिर यहाँ पे जीरो और सात पचे पैंतीस गुणा करा दो बाईस से तो बाईस पचे एक सौ दस होता है तो जीरो हो जाएगा, बचेगा ग्यारह, बाईस का जीरो में गुणा कराओगे तो ग्यारह रहेगा ही तो उसका एक हो जाएगा, फिर बचेगा एक, बाईस एक कम बाईस और एक कितना हो जाएगा तेईस सौ दस वर्ग मीटर जो होगा वो होगा रास्ते का क्षेत्रफल। तो इस तरह से आपका चौथा क्वेश्चन लगता है दोस्तों। हम लोग पढ़ते हैं अपना पांचवा क्वेश्चन। तो दोस्तों ध्यान से सुनिएगा, ये सवाल बहुत इंपॉर्टेंट है। पैंतीस सेंटीमीटर भुजा की लोहे की वर्गाकार चादर से लोहार, मतलब अब यहां तक रुक जाओ, पहले यही देख लेते हैं। तो पैंतीस सेंटीमीटर भुजा की लोहे की वर्गाकार एक चादर है, मतलब वर्ग का मतलब होता है कि उसकी चारों भुजाएं क्या होंगी, बराबर होंगी। तो अगर हम एक चादर लेते हैं इस तरह से तो ये वर्गाकार एक चादर हमारी हो जाएगी। अब इसकी प्रत्येक भुजा कितने की हो गई, पैंतीस की, मतलब ये भी पैंतीस, ये भी पैंतीस, ये भी पैंतीस एंड ये वाली भुजा भी कितनी हो जाएगी, पैंतीस की, ठीक है। इसका नाम दे देते हैं तो A B C and D, इस तरह की चादर हो गई। अब लिखा गया है लोहार क्या करता है, बड़े से बड़ा वृत्ताकार समतली तवा तैयार करता है। अब सिंपल सी समझो कि लोहे की एक चद्दर देखे होगी, काफी बड़ी बड़ी सी चद्दर प्लेटें आती हैं ऐसे वर्गाकार, तो इस इसमें से जो एक लोहार है वो क्या करता है, एक तवा तैयार करता है काट करके। पैंतीस सेंटीमीटर का जो चादर है इसमें से ऐसे गोल सा एक तवा तैयार करता है, जैसा मैंने आपको बनाया। तो इसका नाम देते हैं P हो गया, Q हो गया, R हो गया और S हो गया। ये एक सर्किल है जिसमें से वो तैयार करता है, ठीक है। अब देखते हैं आगे, तो सवाल फिर ये लिखा गया है कि अब ये पैंतीस सेंटीमीटर अगर हो गया तो इसका सेंटर जो होगा वो C हम ले लेते हैं। अब देखो यहां से यहां तक की जो लेंथ है ये पैंतीस, ये जो यहां से यहां तक की लेंथ है P से लेके R तक की, ठीक है। जैसे मैंने बताया ये P P P Q, यहाँ पे Q है और ये हमारा R है और ये हमारा S है। तो जो P से लेके R तक की लेंथ है ये पूरी पैंतीस है। क्यों पैंतीस है? क्योंकि देखो A से लेके B तक की, A से लेके B तक की जो लेंथ है वही पैंतीस है, तो P से लेके R तक की भी लेंथ कितनी हो गई, पैंतीस हो गई। इसका मतलब ये जो तवा तैयार हुआ है P Q R S, सबसे पहले तो मैं आपको बता देना चाहता हूं जो चादर है हमारी, बहुत ध्यान से समझो इस क्वेश्चन को, वो है ए बी सी डी, ठीक है, A B C D, clear.
और जो तवा है हमारा वो है हमारा P Q R S, P Q R S, तो P Q R and S. अब चूंकि इस तवे को हम एक सर्किल मान लेते हैं और इस सर्किल का जो व्यास हमारा मिल रहा है वो कितना मिल रहा है, पैंतीस सेंटीमीटर। इसका मतलब इस सर्किल की जो रेडियस मिलेगी वो पैंतीस बटा दो सेंटीमीटर मिलेगी। भाई व्यास का आधी होती है, ठीक है। और इस तवे की प्रत्येक भुजा वो कितनी है, पैंतीस सेंटीमीटर की। अब सवाल क्या पूछा गया है, तवे का क्षेत्रफल बताओ। मैंने आपको बताया कि अगर आप रेडियस पता लगा लेते हो तो किसी भी सर्किल का आप क्षेत्रफल बता सकते हो। तो जो तवे का क्षेत्रफल होगा दोस्तों वो कितना होगा, वो होगा पाई आर स्क्वायर. पाई की वैल्यू कितनी होती है, बाईस बटा सात। आर की वैल्यू कितनी मिली है, पैंतीस बटा दो एंड मल्टीप्लाई बाई पैंतीस बटा दो, because are का स्क्वायर है, ठीक है। सात से काटोगे सात पचे कितना हो जाएगा, पैंतीस। अब देखो दो से काटोगे तो यहां पे हो जाएगा ग्यारह। अब कुछ कटने वाला है नहीं तो ऊपर ग्यारह पचे पचपन गुणे पैंतीस, तो ग्यारह पचे पचपन गुणे पैंतीस एंड बटे में दो। इसको आप लोग सॉल्व करके यहां से एरिया निकाल सकते हो, या मैं थोड़ा सा अगर सॉल्व कर देता हूं तो देखो आप जब गुणा कराओगे तो दो से काटोगे इसको पैंतीस को, तो यहां पे आएगा सत्रह दशमलव सत्रह दूना चौंतीस यानी सत्रह दशमलव पाँच, साढ़े सत्रह आएगा। अब पचपन से जब गुणा कराओगे तो जो भी आएगा वो आपका किसका एरिया आएगा, तवे का क्षेत्रफल आएगा। अब ध्यान से समझना, पूछा गया कितनी चादर बचेगी। जरा देखो ध्यान से कि अगर हम इस तवे को इस तरह से काट देते हैं तो चादर कितनी बचेगी। चादर तो ए बी सी डी थी ना, ये वाला पार्ट था पूरा, तो इसमें से हमने इस तवे को अगर निकाल देना है तो ये जो पार्ट्स हैं ये हैं हमारी बची हुई चादरें। अब ये हमें कैसे पता चलेंगे कि कितनी चादरें बची हैं, तो आपको क्या लिखना है, बची चादरों का क्षेत्रफल, बची चादर का क्षेत्रफल कैसे निकलेगा, देखो ध्यान से। तो ये निकलेगा कि पूरी चादर का क्षेत्रफल, पूरी चादर का क्षेत्रफल मैं आपको बता रहा हूं, करोगे आप लोग, माइनस, क्यों मैंने बताया पूरी चादर, ए बी सी डी, मतलब ये चारों चादरों को चारों तरफ का क्षेत्रफल निकालने के बाद उसमें से अगर ये जो पी क्यू आर एस वाला क्षेत्रफल है इसको हम क्या कर दें, गायब कर दें, ठीक है, तो हमें ये किनारे किनारे वाले क्षेत्रफल मिल जाएंगे। इमेजिन करो कि अगर हम इसको गोल सा निकाल करके काट के बाहर कर दें तो हम इस, जैसे हमारे घर में चौवा फरा बनता होगा, याद होगा आप लोगों को, तो ऐसे काट करके गिलास से निकाल दिया जाता है तो साइड साइड में कुछ आटा बचता है ना, बस वही प्रोसेस है यहाँ पे। तो पूरी चादर के क्षेत्रफल में से हम क्या करेंगे कि वृत्त का जो क्षेत्रफल है, ठीक है, वृत्त का जो क्षेत्रफल है उसे हम क्या कर देंगे, बाहर निकाल देंगे। तो इसका मतलब कि हम ए बी सी डी के क्षेत्रफल में से ए बी सी डी के क्षेत्रफल में से पी क्यू आर एस के क्षेत्रफल को माइनस कर देंगे तो वही बची हुई चादरों का क्षेत्रफल आ जाएगा। तो इस तरह से दोस्तों इसको हम सॉल्व करेंगे। हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अपना।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा दिया गया है, एक अर्धवृत्ताकार साइन बोर्ड की रंगाई का खर्च पंद्रह पैसे प्रति वर्ग सेंटीमीटर। कहीं भी वर्ग सेंटीमीटर मिले तो ये समझ लो वो क्षेत्रफल की बात कर रहा है। मतलब एक वर्ग सेंटीमीटर रंगने में कितने पैसे खर्च हो रहा है, पंद्रह पैसे। लिखा गया है दर से उनचास दशमलव पचास पैसे खर्च होते हैं। साइन बोर्ड का क्षेत्रफल ज्ञात करो। तो बहुत सिंपल सा है दोस्तों, एक एक कह सकते हो कि एक वर्ग सेंटीमीटर खर्च करने में, रंगने में, अगर हम छठवां क्वेश्चन देखें तो एक वर्ग सेंटीमीटर को रंगने में पंद्रह पैसे लगते हैं। तो आपसे पूछा गया है कि उनचास दशमलव पचास पैसे अगर पूरे साइन बोर्ड को रंगने में लगे तो साइन बोर्ड कितने का होगा। तो बहुत सिंपल है, पंद्रह से इसमें भाग दे दो, जो आंसर आएगा वही साइन बोर्ड का क्षेत्रफल होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, तो एक वृत्त का क्षेत्रफल दूसरे वृत्त के क्षेत्रफल का चौंसठ गुना है। मतलब एक छोट एक सर्किल है, मान लो ये सर्किल छोटा सा है जिसे हम नाम दे देते हैं ए बी सी डी, और एक बड़ा सा सर्किल है पी क्यू आर एस, ठीक है। कहा गया है कि इस वृत्त का क्षेत्रफल, इस वृत्त का जो क्षेत्रफल है वो इसके क्षेत्रफल का कितना गुना है, चौंसठ गुना है। तो अगर हम इसका क्षेत्रफल ले लेते हैं पाई स्मॉल are square, ठीक है, तो इसका क्षेत्रफल कितना हो जाएगा, चौंसठ गुणे पाई स्मॉल are square, चौंसठ गुना है, ठीक है। उनकी परिधियों का क्या अनुपात होगा ज्ञात कीजिए। तो अगर इसका इसका क्षेत्रफल जो है वो कितना है, पाई स्मॉल are square, और इसका क्षेत्रफल कितना हो गया, चौंसठ गुणे पाई स्मॉल are square, तो उसकी परिधि का क्या अनुपात होगा उसके बारे में हमें बताना है दोस्तों। तो जैसा कि मैंने आपको शुरू शुरू में भी बताया कि किसी भी वृत्त की कोई भी चीज़ निकालने के लिए हमें आर पता होना चाहिए। तो इस छोटे वाले वृत्त की आर तो पता है कि स्मॉल are है, लेकिन इस बड़े वाले वृत्त की एक्चुअल are नहीं पता है, क्योंकि देखो अगर स्मॉल are है तो इतना बड़ा वृत्त बना है, इसका मतलब ये जो बड़ा वाला वृत्त बना है इसकी त्रिज्या भी तो बड़ी होगी, सिंपल सी बात है, ठीक है। तो सबसे पहला काम हम करेंगे कि वृत्तों के क्षेत्रफलों का अनुपात पता करेंगे। वृत्तों के क्षेत्रफलों का अनुपात अगर हम देखें तो हमें क्या मिलेगा, तो देखो इस pi r square divided by चौंसठ पाई आर स्क्वायर, ठीक है। पाई से पाई कैंसिल, ऊपर देखो क्या मिल गया हमें, मिला है आर स्क्वायर एंड नीचे क्या मिला है चौंसठ आर स्क्वायर. अगर हम डिवाइड करेंगे दोस्तों तो इसको हम लिख सकते हैं small r divided by eight small r का होल स्क्वायर। इसका मतलब ऊपर वाले वृत्त की त्रिज्या अगर स्मॉल are है तो नीचे वाले वृत्त की त्रिज्या उसकी आठ गुनी है। कितनी है, आठ गुनी है। अब हमें पता चल गया कि जो बड़ा वाला वृत्त है अगर उनसे कैपिटल आर ले लेते हैं तो उसका मान कितना मिलेगा हमें, आठ आर मिलेगा। तो इस तरह से हम उनकी परिधियों का अनुपात निकालें तो अगर हम ऊपर वाले वृत्त की परिधि निकालेंगे तो टू पाई are होगा, और नीचे वाले वृत्त की परिधि चूंकि मैंने उसे कैपिटल आर माना है तो इसे हम टू पाई कैपिटल आर ले लेते हैं। तो अगर हम परिधियों का अनुपात निकालेंगे दोस्तों परिधियों का अनुपात निकालेंगे तो हमें मिलेगा two pi r and divided by two pi capital R. So देखो यहाँ से ये सब तो कैंसिल हो जाएंगे, बचेगा क्या, small r upon capital R. तो स्मॉल are की वैल्यू are he small are ही है एंड कैपिटल आर की वैल्यू आठ आर है। इसको काट दोगे तो परिधियों का अनुपात आ जाएगा एक रेशियो आठ। इसका मतलब ये हुआ कि जो अनुपात परिधियों में होता है वही अनुपात त्रिज्याओं का भी होता है, इस चीज़ को याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। लिखा गया है एक प्लास्टिक की आयताकार सीट छत्तीस गुणे चौबीस सेंटीमीटर की माप की है। तो अगर हम एक सीट लेते हैं इस तरह से तो ये हमारा छत्तीस हो गया और ये हमारी कितनी हो गई, चौबीस हो गई। इसमें से एक सेंटीमीटर व्यास के आठ सौ अड़सठ वृत्ताकार बटन निकाल लिए गए हैं। बी बची सीट का क्षेत्रफल, तो बहुत सिंपल सी बात है, एक सेंटीमीटर व्यास का मतलब हो गया कि जो आपकी त्रिज्या होगी वो कितनी हो गई, एक बटा दो सेंटीमीटर की। और कितने वृत्ताकार बटन निकाले गए हैं, आठ सौ अड़सठ। तो इसका मतलब हमें क्या करना पड़ेगा, बहुत सिंपल है, ध्यान से समझिएगा। ए बी सी डी, जैसा कि हमने चादर वाला क्वेश्चन लगाया था, बस वही काम करना है। तो बची सीट का क्षेत्रफल मैं आपको बताता हूं। बची सीट का जो क्षेत्रफल होगा वो होगा A B C D, A B C D का क्षेत्रफल माइनस आठ सौ अड़सठ गुणे पाई आर स्क्वायर. अब इस आर की जगह पे क्या रखोगे, तो रखोगे एक बटा दो। क्या रखोगे, एक बटा दो, क्योंकि हर एक बटन का जो त्रिज्या होगी वो आधे सेंटीमीटर की होगी। तो ए बी सी डी का क्षेत्रफल कितना हो जाएगा, छत्तीस गुणे चौबीस माइनस आठ सौ अड़सठ, आठ सौ अड़सठ आठ सौ अड़सठ गुणे पाई का मान हो गया बाईस बटा सात गुणे आर की जगह पे हम एक बटा दो रखेंगे तो एक बटा दो गुणे एक बटा दो करना होगा। तो इस तरह से दो से काटोगे ग्यारह हो जाएगा, फिर दो से काटोगे इसको तो चार दूना आठ, चार तीन दूना छः, फिर चार दूना आठ एंड सात से काटोगे तो सात छाक बयालीस और एक चौदह हो जाएगा, सात दूना चौदह, तो यहाँ बचेगा बासठ गुणे ग्यारह। तो यहाँ हो जाएगा छत्तीस गुणे चौबीस माइनस बासठ गुणे ग्यारह, ठीक है। तो इस तरह से इसको हम माइनस करेंगे तो जो हमारा आंसर आएगा वो बची हुई सीट का क्षेत्रफल हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, दो वृत्तों के क्षेत्रफलों का अनुपात एक रेशियो चार है, उनके व्यास का क्या अनुपात होगा। तो देखो दोस्तों, अगर हम क्षेत्रफलों का अनुपात, चूंकि मैंने पिछले पीछे ही अभी बताया, तो मान लो एक वृत्त की त्रिज्या क्या है, अगर मान लो दो सर्किल हैं, ठीक है, तो एक वृत्त की त्रिज्या हम स्मॉल are लेते हैं और इसकी हम कैपिटल आर लेते हैं, तो इसका अनुपात क्या होगा, तो pi r square divided by pi r square, और ये किसके बराबर है, एक बटे चार के। पाई से पाई कैंसिल, अगर हम देखेंगे are upon are का होल स्क्वायर बराबर एक बटा दो का होल स्क्वायर, स्क्वायर से स्क्वायर कैंसिल, तो पहले वाले की त्रिज्या अगर एक सेंटीमीटर की है तो दूसरे वाले की त्रिज्या कितनी हो जाएगी, दो सेंटीमीटर की। तो मैंने आपको बताया था अगर आपको त्रिज्या पता है तो आप सब कुछ निकाल सकते हो। तो पूछा गया है उनके व्यासों का क्या अनुपात होगा, तो पहले वाले का व्यास हो जाएगा टू are and दूसरे वाले का व्यास हो जाएगा two capital R. Two multiply by पहले वाले की त्रिज्या कितनी आई है एक एंड दूसरे वाले की त्रिज्या कितनी आई है दो, तो यहाँ से गुणा करा दो तो दो से दो कैंसिल, फिर कितना आ गया एक बटा दो, यानी हमारा आंसर कितना आ जाएगा एक रेशियो दो। तो इस तरह से नौवां क्वेश्चन लगता है दोस्तों, और आज का सेशन यहीं पे फिनिश होता है। हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एंड I hope आपको सारा सेशन समझ में आ रहा है, because आपके अगले तीन से चार वीडियो में पूरी मैथमेटिक्स खत्म हो जानी है। सो प्लीज़ कंसर्न होकर पढ़िए, आपके एग्जाम्स जरूर जुलाई के लास्ट तक होने की पूरी पूरी प्रोबेबिलिटी है। Thank you दोस्तों, thank you so much.